मनुपर्सार और सभी लोग को स्वगत करता हूं आपको लोग आपिसे लिए के चैनल सर्चिंग पर पास पर मैं किसी की जोटी आप लोगों को बैक तुबैक दिखा रहा हूं कि आपका उसा पुझामंड़ थीम दाया जाए थिक निव इस्टार छे नंबर विजय नगर के पास हम लोग आते हैं बता दू आप लोग बहुत ऐसे मंदीर का थीम देखे होंगे रंग बिरंगा मंदीर लेकिन यह जो कॉमल गंधार थीम का नाम रखा गया है थिक इस थीम का नाम कॉमल गंधारा की क्यूं रखा गया है वह आप लोगों को बताने वाला हूँ सबसे पले एक छोटा सा बात में बताता हूँ आप लोग मंदीर का थीम देखे होंगे रंग बिरंगा लेकिन मंदीर के तरज पर जो यह कालपनिक थीम बनाये गया है यह स्वापुरी ब्लैक कलर से लेखा है बोला जाए तो एक अत्याधुनिक चमक इस मंदीर से निकल रहा है चलिए सीधे सीधे आप लोगों को मंडप का वो ड्रिस से दिखाता हूं मंडप के भीतर ऊपर में किस तरीके से कलाकारी और डेकोरेट किया गया है लाइटिंग का इफिक्ट जो पर रहा है अलग ही एक वा भाई वारा है साती सात माकाली का वो भव्य रूप आप लोगों को दिखाना चाहता हूं महटी निव स्टार क्लब छोणममर बिजय नगर दोजार चौवविस साल स्यामा पुजा यानि की माकाली का अराधना किस तरीके से भव्य रूप से कर रही है वो आप लोगों में को मिला है लेकिन नियुश्टार के तलब पे 2024 साल का जो मात आली का आराधना किया जा रहा है वो अपने आप में एक गर्व करने वाली बात है नियुश्टार क्लब के सारे मेंबरों को एक great salute है अगर वो लोग नहीं होते तो इतना अच्छा एक भव्य थीम हम लोगों को मिलता आप लोगों को बता दू जो यह मंदीर का थीम आप लोग देख रहे हैं यह सौल्ट लेग में 2023 साल में दुर्गापुजा के उपलक्स पर बनाये गया था ठीक उसी मंदीर को यहां पर लाया गया है और यह मंदीर का अगर इस्ट्रक्चर मैं जितना तक जानता हूं खोड़ा बड़ा था यहां पर जगह कम होने के वज़े से कुछ पार्ट इस मंदीर का मिसिंग जा तो फिलाल और एक बार मैं आप लोगों को इस मंदीर का दर्शन करके दिखाना चाहता हूं जो की कौमुल गंधार नाम रखा गया है पूरा-पूरी ब्लैक कलर से इसको ट उन्जे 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 जगदीश है उन्जे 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 जगदीश है नाइट के टाइम में ये अलगी वाइब है अगर आप लोग यहां देखने नहीं आते हैं तो समझ नहीं आएगा फिलाल हम लोग नहकी काली पूजा उस सब को इसी तरह विजिट करते रहेंगे में इस्टार कलब को यहीं पे स्कोड़े जाता हूँ अभी बैक तुबैक आप लोगों को नहकी सिटी में बहुत ही अच्छे अच्छे और बैतलीन खीम बनाये गए जो आप लोगों को दिख